सत्यदर्शनी क्रिया के बारे में मैंने एक वीडियो दी थी, मैंने कहा था सत्यदर्शनी क्रिया जो लोग सीखना चाहते हैं, जो यूथ इसको सीखना चाहता है, वो कांटेक्ट कर सकते हैं। अब बहुत सारे प्रश्न उसके बीच में आए हैं कि सत्यदर्शनी क्रिया है क्या, कैसे कार्य करती है, किस तरह से इसकी एनर्जी हम जान सकते हैं अपने अंदर, कौन से मंत्र होते हैं, तो उसके बारे में एक छोटी सी इंट्रोडक्टरी क्रिया के बारे में, है ना। क्रिया क्या है वो तो मैंने बता दिया कि आंखों के सामने टीवी चलेगा। <laughs> बेसिकली इसमें जो शक्ति है, इसकी जो शक्ति है, इस चीज़ की जो शक्ति है वो है कि ये क्रिया आपको भूत भविष्य वर्तमान, ठीक, ये सब आपको सक्षम करती है कि आप जान सकें। और उसी के साथ में ये ये भी बताती है कि आपके जीवन में आगे आपको किस तरह के विजन्स आते हैं, आपके विजन्स आने शुरू हो जाते हैं आपकी लाइफ के, ठीक है। कोई सामने आता है, आपको इंट्यूशंस आनी शुरू हो जाती हैं, आप ध्यान में जाते हो, आप agya chakra की तरफ कंसंट्रेट करते हो, तो आपको वो विजन्स आने शुरू हो जाते हैं कि क्या हुआ होगा, कैसे हुआ होगा, किस तरह की शक्ति, आ, कोई मान लो किसी किसी तरह का कोई प्रश्न लेके आता है आपके पास, तो आप जो है agya chakra पर ध्यान जब करना शुरू करते हैं, agya chakra आपका एक्टिव होना शुरू होता है, बाकी चक्र उसका साथ देते हैं, तो फिर वो ऊर्जा आपके अंदर जो है vision बन के आनी शुरू हो जाती है। आपकी sixth sense जो है वो एक्टिवेट होनी शुरू हो जाती है, जिसको हम sixth sense बोलते हैं। अच्छा, अब इसके साथ में और क्या-क्या होता है? और ये होता है कि आपको अपनी लाइफ में डिसीजंस लेने की क्षमता जो होती है वो बहुत बढ़ जाती है। और क्या फ़ायदा होता है, आप कुछ गलत करने से पहले ही जान लेते हो कि ये मेरे कर्म कार्मिक रिलेशंस हैं और इससे मुझे पार जाना है। और क्या होता है, और आपको इल्यूजन्स से छुटकारा मिलता है, इल्यूजन्स से छुटकारा। अब इसको कैसे प्राप्त करें? सभी साधक जन जो इसको प्राप्त करना चाहते हैं वो कैसे प्राप्त करें? वो ऐसे प्राप्त करें कि इसके अंदर सबसे पहले तो अष्टांग योग जो है उसका बहुत संबंध है, क्योंकि अगर आप अपने आप को, ठीक है, पवित्र नहीं करते, क्लेंज नहीं करते हो, क्लेंजिंग जो होती है आपकी वो बहुत ज़्यादा इसमें प्रभाव करती है। अगर आप अपने आप को क्लेंज नहीं करते हो, आप डेली क्लेंजिंग नहीं करते हो, आपके अंदर जितनी अपान है, ठीक है, देखिए इस ऊर्जा को प्राप्त करना है तो आपके आपको अपने प्राण का विस्तार करना होगा, ठीक, आपको अपनी शक्ति का विस्तार करना होगा, आपको अपने विचार क्षमता का विस्तार करना होगा। और वो कैसे आएगी? प्राणायाम इसके लिए बहुत ज़रूरी है। जो भी मित्र इस तरफ जाना चाहते हैं वो सबसे पहले काम शुरू करें। जो भी मित्र जिन्होंने भी मुझे प्रश्न किया है इसके बारे में कि मुझे इस तरफ जाना है, ठीक है, पहली तैयारी ये है कि आप अपने आप को क्लेंज करें, इंटरनली क्लेंज करें, ठीक। विचारों पर ध्यान करें और उसके साथ में अपने जो है खान पान का ध्यान रखें, ठीक है। उसके साथ में आसन और प्राणायाम ये ज़रूर करें, योग ज़रूर करें और उद्गीत प्राणायाम ज़्यादा करें, भ्रामरी ज़्यादा करें। भ्रामरी प्राणायाम कौन सा होता है, क्या करता है, ये भी मैं आपको एक वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। अपने अपान को कम करें। अपने अपान यानी आपका जो अपान क्षेत्र है उसको रूट चक्रा जो है उस या जहाँ पे मैंने बताया है अपान कहाँ रहती है, है ना। एक मित्र ने बोला था व्यान वायु, सॉरी समान वायु नाभि में रहती है और अलग बात करूंगा उसके बारे में। अरे भैया समान आकाश है, ठीक है। खैर एनीवेज, तो इसलिए सबसे पहले आप aumkar chanting शुरू करें, अनुलोम विलोम प्राणायाम आधा घंटा सुबह आधा घंटा शाम ज़रूर करें और aumkar chanting 15 मिनट से लेके 20 मिनट से लेके 30 मिनट तक रोज़ करें और अपने अंदर के आकार को समझना शुरू करें, अपने आंतरिक ध्यान, मानसिक त्राटक शुरू करें, यानी agya chakra पर ध्यान करना शुरू करें। ये प्रोसेस आप फॉलो कीजिए। तामसी फूड इसके बीच में ना खाइए और जो है आपको अपने विचारों पे भी कंट्रोल करना है। विचारों पे कंट्रोल कैसे करना है, किस तरह के विचार आते हैं, क्या होता है, ये भी मैं एक वीडियो में आपको बताऊंगा। जुड़े रहिए। सत्य दर्शनी क्रिया का आरंभ हम कर रहे हैं। जो मित्र इससे जुड़ना चाहते हैं वो सबसे पहले प्राणायाम शुरू करें और जो पहले से प्राणायाम करते हैं वो aumkar chanting शुरू करें।